अब तक आपने सुना होगा कि एक पति की प्रताड़ना से पत्नी पुलिस विभाग के चक्कर काटती रहती है, लेकिन गोंडा में एक बिल्कुल अलग मामला सामने आया है। एक पति ने अपनी पत्नी की प्रताड़ना से परेशान होकर राष्ट्रपति से इच्छा मृत्यु की मांग की है। थाना कोतवाली के कौशलेंद्र श्रीवास्तव का कहना है कि वह अपनी पत्नी और ससुराल वालों की हरकत से परेशान है। वह लगभग एक साल से पुलिस विभाग के चक्कर लगा रहा है और कोई प्रभावी कार्रवाई न होने के कारण राष्ट्रपति से इच्छा मृत्यु की मांग कर रहा है।
जो मेरी बीबी है और उनके पापा, मम्मी, वो सभी उनके परिवार वाले हम पे हमेशा दबाव डालते आ रहे हैं कि तुम अपने मम्मी पापा से अलग होके रहो और हमारे बाबा जी हैं वहाँ पे चलो, उज्जैन में वहाँ चलो, वहाँ रहो, उनकी फ़ोटो लगाओ और तुम जो ये पूजा पाठ करते हो नहीं करते हो ये सब ना करो, केवल मेरे गुरु जी की ही पूजा करो। हम भी मेंटली डिस्टर्ब, इतना टॉर्चर होते चले जा रहे हैं कि एकदम से हम इतना परेशान हो गए हैं कि अब हम अपने जीने की इच्छा खोते जा रहे हैं। महामहिम के पास हम अपनी इच्छा मृत्यु की मांग कर रहा हूँ कि वो मुझे हमारी इच्छा मृत्यु के लिए जारी कर दें। हमको इस इस बला से छूटने, इस फांसी से अच्छा वो मुझे फांसी दे दें, वो मर, वो मंजूर है, लेकिन।
उसमें प्राइवेट काउंसलर्स हैं, उसमें साइकोलॉजिस्ट भी होते हैं, जिस तरह के इनके ख्याल आ रहे हैं, ये मनोवैज्ञानिक दबाव में है। तो वो मैं सोच रहा हूँ कि उनकी काउंसलिंग भी कराएँ और इसके अलावा जो भी वैधानिक कार्रवाई इस पर बनती होगी वो कराएँ।